हेलो दोस्तों तो चलिए आज हम बनाते हैं गणपति बाबा के लिए हेल्दी लड्डू और उनके लिए मोदक बनाते हैं। वो भी मोदक भी हेल्दी रहेगा। तो पूरी वीडियो में आखिरी तक बने रहे। तो देखिए यहाँ मैंने कढ़ाई में घी ले लिया। थोड़ा सा मात्र एक से दो चम्मच घी मैंने ले लिया और मैंने ड्राई फ्रूट ले लिया। ये ड्राई फ्रूट टोटल आपके ऊपर है, कितना आप डालना चाहते हैं, कम चाहे ज़्यादा। टोटल मैंने लगभग ढाई सौ ग्राम में अंदाजे बता रही हूँ, पर मेरे पास मंथ के आखिरी में जितनी ड्राई फ्रूट बची रहती है सब मैं अलग करके निकाल लेती हूँ। उसके बाद जो अगले मंथ की राशन आती है ना, वो उसमें डाल के डब्बे में भर के रखती हूँ। तो जितनी मेरे पास बची थी, थोड़ी सी बची थी पम्पकिन सीड, थोड़ी सी बची थी पिस्ता, थोड़ी सी ब्लैक किशमिश, थोड़ी सी ब्राउन किशमिश, काजू बादाम सब बची हुई थी। तो सबको मैं चॉपर में चॉप करके भून के यहाँ ले ली। इसके बाद मेरे पास थोड़ी सी देखिए तिल भी बची थी, थोड़ी सी वेलम मेलन सीड बची थी, यानी खरबूजे की बीज बची थी, उसे भी मैंने रोस्ट कर। मैं बता ही रही हूँ कि जितनी मतलब आखिरी में मेरे पास जो बच जाती ड्राई फ्रूट की जो भी हो, चाहे सीड हो, सब में डाल के भून के हमेशा लड्डू बना के रख लेती हूँ। आराम से 10 से 15 दिन ये लड्डू चलती है। तो आखिरी मंथ की सारी ड्राई फ्रूट को मैं ऐसे ही बनाती हूँ लड्डू। यहाँ मैंने बचा हुआ ही मेरे पास था एक कटोरी कोकोनट बूरा, तो मैं वो भी इसमें डाल दी। ना कोई मेजरमेंट है ना कोई वज़न है, जितना हो जो भी ड्राई फ्रूट वो ले लीजिए। तो लगभग टोटल मैंने ढाई सौ ग्राम है, वज़न से अगर माने तो टोटल लगभग ढाई सौ ग्राम होगा। इसे बाउल में तो डेढ़ बाउल होगा क्योंकि बूरा है, तिल है, तो सबको मैं रोस्ट कर ली। रोस्ट करने के बाद मैंने रख दिया। टोटल लगभग ये सौ से डेढ़ सौ ग्राम में हमारी लड्डू बन के रेडी हो जाएगी। यहाँ तीन से चार चम्मच बस मैंने यहाँ घी डाला है, घर का देसी घी। यहाँ एक कटोरी मैंने डाला है मल्टीग्रेन आटा। जो भी घर में आटा आपको डालना है, खाने वाला गेहूं का आटा आप डाल सकते हैं, पर मेरे पास मल्टीग्रेन आटा था तो मैं वही आटा डाल दी। इसमें कोई ये नहीं था कि ये नहीं है तो ये है, ये नहीं है तो ये है, नहीं। जो भी घर में ड्राई फ्रूट बचा हो, जो थोड़ी बहुत घी बची हो, तो उसमें थोड़ी सी आटा डाल के अच्छे से भून लीजिए और ड्राई फ्रूट टोटल भून लीजिए। और ये लड्डू बहुत हेल्दी टेस्टी। टोटल मात्र मेरे सौ ग्राम घी लगी है, इससे ज़्यादा नहीं। और आटा को कम से कम इतनी अच्छी से भूनना है कि पूरे घर में इसकी खुशबू फैल जाए और लगे कि हम आटा भून रहे हैं। तो टोटल मैंने आटा भी भून लिया। इसके बाद मैंने गुड़ रखा था, तो गुड़ ये मेरी थोड़ी सी मेल्ट हो रही थी। यहाँ मैंने दो चम्मच घी रख डाला है, पर ये वाला घी ऑप्शनल है, अगर ऐसे ही डालना है तो डाल सकते हैं। मेरे पास से गुड़ थोड़ी मेल्ट हो रही थी, बाहर रखा था, तो मैं इसे ऐसे ही डाल दी। देखिए थोड़ा सा अलग तरीके का गुड़ है कलर का, और थोड़ा सा अलग कलर का गुड़ है। तो टोटल लगभग मैंने यहाँ लिया था जितनी मतलब कि आटा होना उतना गुड़ ले लीजिए। तो लगभग एक कटोरी मैंने आटा ले लिया और इसे अच्छे से मेल्ट करना है, चाशनी तार कुछ नहीं बनाना, बस मेल्ट करना है। मेल्ट हो गया, उसके बाद सारा चीज़ इसमें डाल देंगे। आटा, कोकोनट बूरा का जो भुने थे, तिल, ड्राई फ्रूट, सबको डाल के अच्छे से एक मिक्स कर लेंगे। और ये लड्डू में आपको आखिरी तक बने रहना दिखाएंगे कि बच्चे कैसे खाएंगे। तो मैं इसे गैस पर से उतार के काउंटर पर ला दी। जैसे मेरे गुड़ गुड़ मेल्ट हो गया था ना, तुरंत मैं उसे गैस को बंद कर दी थी। इसके बाद काउंटर पर रख के अच्छे से मिक्स कर लीजिए, जितना अच्छे से मिक्स हो सके कर लीजिए। इसके बाद मैं हाथ से मिक्स करूँगी। तो देखिए कम घी का कारण यही है कि 100 ग्राम में तो कभी लड्डू नहीं बनने वाली, लेकिन 100 ग्राम में किस तरीके से बनाती मैं आपको बताती हूँ। एकदम अच्छे से हाथों से मसल मसल के इसे मिक्स करिए और ये लड्डू आप आसानी तरीके से बच्चों को खिला सकते हैं, क्योंकि बहुत से बच्चे ऐसे जो ड्राई फ्रूट नहीं खाते हैं। तो मैं क्या करूँगी, मिक्स करने के बाद, क्योंकि इसमें तो बाइंडिंग बनेगा नहीं क्योंकि घी बहुत कम है और ज़्यादा गुड़ डालेंगे तो मतलब कि ज़्यादा गुड़ डालेंगे तो मीठा बहुत हो जाएगा। तो मैं क्या करती हूँ, गरम जैसे ही रहता है ना, दो तीन चम्मच डाल देती हूँ मिक्सर जार में, पीस लेती हूँ और फिर पहले उसकी लड्डू बना लेती, फिर पीस लेती, फिर पहले उसकी लड्डू बनाती। तो यहाँ अगर आपको घी डालना है तो मैं डाल के दिखा रही हूँ, यहाँ डालिए, पर मैं पूरी लड्डू बनाऊँगी तो घी नहीं डालूँगी। बस पहले वाले में आपको घी डाल के दिखा रही हूँ कि कैसे बनाना है। अगर आपको ज़्यादा घी डालना है तो यहीं घी डाल के बना लीजिए। बहुत लोग इतना घी डालते हैं ना कि मतलब लड्डू से बाहर आ जाता है, पर मुझे उतना नहीं पसंद। तो देखिए ऐसे ही करके मैं टोटल लड्डू बना लेती हूँ। जब भी मेरे को लड्डू बनाना होता है घर में ना, तो मैं मंथ मंथ के आखिरी में ज़रूर एक लड्डू बनाती हूँ। और मोदक से भी मैं आपको बना के दिखाऊंगी कि मोदक इसकी कैसे बनाएंगे। तो देखिए मैं पहले टोटल लड्डू बना लेती हूँ और ये देखिए सारे लड्डू बन के रेडी हो गई। ये जो लड्डू टोटल बन के तैयार हो गई है। अब देखिए जो थोड़ा सा बचा मैं मोदक कैसे बनाती हूँ। यहाँ लगभग जाएगी तीन से चार चम्मच मेल्ट घी, तीन से चार चम्मच। ऐसा ऐसा हो कि जो अपना डो है ना, जो डो रेडी करें वो मुट्ठी में बांधे ना तो एक लड्डू बन जाए। तो अगर इसकी मोदक आपको बनाना है तो हेल्दी मोदक है, बच्चों को मोदक के बहाने आप ये लड्डू खिला सकते हैं। तो देखिए मोदक के आकार में भर देंगे। हाँ थोड़ी इसमें ये है कि थोड़ी ज़्यादा लगेगी घी। अगर आप घी डालना नहीं पसंद करें ना तो यहीं पे थोड़ी सी रोस्ट करके आप मावा डाल दीजिए तो और अच्छा रहेगा। पर मैंने बिना मावा का हेल्दी लड्डू से बनाया है मोदक। तो ये देखिए ऐसी मोदक बन के रेडी हो जाएगी। तो मैं आपको मोदक बनाकर दिखा रही हूँ। तो मैं ज़्यादा नहीं बनाऊँगी, मैं पाँच मोदक बस बनाऊँगी। बस आपको दिखा रही हूँ कि मोदक बनाना हो तो ऐसे बना सकते हैं और बच्चे आसानी से खा सकते हैं। अगर आपके बच्चे बिल्कुल भी ड्राई फ्रूट नहीं पसंद करते, एकदम बारीक पीस लीजिए और बारीक पीस के तब लड्डू बनाइए। अगर आप मोदक के मोल्ड में डालेंगे ना तो शौक से खाते हैं बच्चे, कभी भी मोदक शौक से खाते हैं। तो कभी भी अब आपको अगर लड्डू बनाना है ना तो आप ऐसे ही लड्डू हेल्दी बच्चों को खिला सकते हैं। तो टोटल मैं मोदक बना के फिर आपको दिखाती हूँ। तो मैं टोटल यहाँ पाँच मोदक बना ली थी, बच्चा था तो मैंने लड्डू बना लिया था। और ये देखिए जो ब्राउन कलर का है ना दिख रहा पहले लाइन में, इसमें घी था जिसमें पहले मिलाए थे, बाकी में घी नहीं है। तो मैं ऐसे ही लड्डू बनाती, कम से कम घी में मैं लड्डू।